जेहिंद साथियो आप सभी का श्वागत है साथियो आज हम लोग एड़ब का पार्ट 7 लेकर आए है और आज पूरी एड़ब को खतम कर देंगे जितने भी सारे कंसेप्ट हैं और उसको बात कल जो है वन सोट रिविजन एड़ब का डालेंगे जिससे पूरा जितना पर पढ़ाया वो सारा डिविजन हो जा और खतम हो जाए ठीक है तो अभी तक आपने हमारे चैनल को शपूर्ट नहीं किया है मतलब स्ब्सक्राइब नहीं किया है तो कर सकते हैं like कर सकते हैं और comment में जाकर जयेहिंद लिख सकते हैं शाति यो तो ताकि हमें भी थोड़ा motivation मिलता है आप लोगों से ही motivate रहता हूं साथियो तो आप कर सकते हैं कि ये बंदा कोई मेहनत कर रहा है हमारे लिए question खुद लिखते हैं साथियो ये नहीं कि कोई हमारे पास typewriter है ये सब नहीं आप देख रहे होंगे कि हम अपने हाथों से लिखा हुआ है साथियो तो आपको जरूर पसंदार होगा सारा PDF में डालता जा रहा हूं पहला question he thinks me that's a full सबसे पहले इसमें option है as लगाना है या as नहीं लगाना है तो कुछ बाते आप लोगों को याद रखनी पड़ेगी कि as किसमें लगता है और किसमें नहीं लगता है मैंने बहुत पहले एक full form देतीया था आप सभी को c a m e n t का जो बच्चे पढ़ रहे हमसे regularly हमारे वीडियो को देख रहे हैं उनको यह full form याद ही हो गया होगा c a m e n t c for मैंने बताया था सात्यों call होता है choose होता है और consider होता है call बताया था चूज बताया था और consider भी बताया था ठीक है a से बताया था सारी साथ्यों a point यह बहुत important a point वाला जैदा पुछता है m से बताया था make इसे बताया था elect ठीक है n से बताया था साथ्यों name आप लिख लीजिए अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो सुन तो रहे होगे न तो लिख सकते हैं आप इसका full form टी से बताया था think ठीक है think बताया था साथ्यों और इसकी जो comment है उसके साथ एज नहीं आता है बहुत important comment के साथ साथ यो as नहीं आता है आपको मैं एक बड़ फिर से बताता हूँ comment के साथ as नहीं आता है और एक बड़ प्रीज note down अपने copy में कर सकते हैं मैं एक बड़ फिर से बोल ला हूँ c से याद रखिए call हुआ choose हुआ consider हुआ ठीक है c हो गया a से ठीक है यहां लिख देते हैं as नहीं आता है ठीक है तो आपको पता चल गया question है he thinks me that's a full c a m e n t t से क्या होता है think think के साथ as आता है क्या as नहीं आता शात्यों तो यहां option a हो जाएगा ठीक है he thinks me a full second question he appointed me as a teacher शात्यों अभी मैंने बता है c a m e n t देखिए ऐसे ही इरर साथ की question आपको exam में देखने को मिल जाएंगे एक point के साथ भी शात्यों एज नहीं आता है ठीक है कि नो हो गया नो एक के साथ आर से ओग्यारड अरसे ती लिख सकते हैं आप define कि डिस्क्राइब कि डिफिक्ट बिफिक्ट भी लिखी लीजिए कि डिपिक्ट मैंने लिखा ए ठीक है और टी से ओग्या ट्रीट और view तो है इस सारे के साथ as आता है no rdt view के साथ सात्यों आप लिख लिए as आता है no rdt view के साथ as आता है और comment के साथ as नहीं आता है r से लिख लो अपने copy में regard, d से define, describe और depict, d से होता है treat ठीक है तो इसके साथ आप लोगों को as लगाना है ठीक है please note कर सकते हैं he regarded him as a brother regard के साथ क्या सात्यों आप लगाना है बिलकुल लगाना है बहुत important ठीक है तो तीन question कराएं और तीन concept साथ्यों मेंने बताया है ठीक है question number 4 है साथ्यो a man of 50 can't be called as young साथ्यों ये question आप देखिए और आप बताये error किस part में है तो अब ही आपने बताया c से call choose consider comment बताया ना उसके साथ as नहीं आता है तो called हो गया as नहीं आता है ठीक है यहाँ as error हो गया fourth part में और मैं एक बार फिर बजार हो अगर आपको कुछ भी दिक्कत हो please comment box में type कर सकते है मैं पुशिष्ट करूँगा इस सारी doubt को अगले वीडियो में सुलजाने की question number five है the state government appointed him as officer in charge appoint के साथ क्या साथ हो as आता है कि ऐसे ही साथ हो आपको error बना कि दिया जाएगा as नहीं आता साथ हो ठीक है इस part में error है question number six है she is the much strongest girl in my school अब बताते हैं इसका concept क्या है साथ ही हो the much मैंने पहले भी बता है the much कुछ होता ही नहीं the much कुछ होता नहीं इसके जगा आप प्यार से लिखे और much the much the एक superlative के लिए use होता है जो की एकदम सही है superlative तो please इसको भी note down कर सकते है मैंने सारी चीज़ बताया है लेकिन topic wise मैं एक बार फिर से बता दे दा हूँ ठीक है much the होगा the much नहीं होगा और much the क्या होता है superlative होता है degree के लिए होता है ठीक है जैसे हम लोग the very superlative degree भी यूज करते है much competitive में करते है very positive degree में करते है question no.7 है rather is dash tall rather is dash tall option vary या much तो option vary होगा क्योंकि tall कैसा है साथ यो अभी मैंने बताया very कैसा है positive होता है और tall भी तो positive है taller रहता तो much देखते लेकिन यहाँ पर option A correct होगा ठीक है question no.8 है yesterday I felt dash कुछ ऐसी बाते जो आपको जानने है कि एडवर्ब से रिडेटर मैं लिख ही दे रहा हूँ पहले साथियो मैंने कुछ point डाले है प्लीज इसको भी आप note कर लिए eyes, nose, skin, tongue, ear मतलब अपना sense और गिन पूरा तरह से डाल दिया है यहाँ पर ठीक है eyes क्या होता है look होता है scene होता है और यह appear लिखा हूँ ठीक है nose का smell हो गया skin का touch हुआ feel हुआ और tongue से taste होता है और ear से sound होता है इस सारे के साथ साथ यो adjective का ही use कीजिएगा please इस सारे word के साथ आप please adjective का use के दियेगा look, sheen, appear हो smell हो, touch हो, feel हो, test हो, sound हो catchies का use होगा adjective का use होगा note कर लिजे पूरी तरह से मैंने एक बार फिर से बोल दिया भी अच्छा तरुके से लिख भी दिया है note कर सकते है yesterday I felt test तो मैंने क्या बता है felt मतलब क्या हुआ a skin से रिए touch और feel हो आना तो इसके साथ आप क्या use करोगे adjective का use करोगे और bad होगा answer ठीक है bad please यह सारे इंतने important इंते साथ यू adverb में मैं जितना पढ़ा रहा हूँ उससे ज्यादा पढ़ना ही नहीं है आपको आप कहीं भी जाके पढ़लो इससे ज्यादा पढ़ ही नहीं सकते ठीक है जितना साथ ट्रिक भी मैं बता रहा हूँ he found das तो found क्या है साथ यू बताओ आप जल्दी भर्ब है साथ यू कल मैंने question बताया था कि जैसे कि coward हुआ noun हुआ quarterly हुआ adjective और in a quarterly manner क्या हुआ adverb हुआ ठीक है तो यहाँ पर verb के बाद adverb आता है आपको सर्थ पता है noun राता तो यहाँ adjective आता verb है तो adverb हैगा in a quarterly manner सारी बाते मैंने कल बता दी थे आप सभी को question number 10 I hardly know nothing about him आपको एक ची बता दो hardly कैसा word है negative word है rarely negative word है तो इस सब के साथ क्या नहीं आता है आप लोग सोचो मन में एक मन यह सब के साथ साथियों क्या नहीं आता है यह सब के साथ not का use नहीं होता तो nothing के जग़ए यहाँ पर आप anything लिख सकते हो ठीक है तो not का use नहीं होता है pair भी बताया था hardly का pair क्या होता है scarcely क्या होता है no sooner का क्या होता है साथियों question number 11 है I could not scarcely see anything because of the fog scarcely भी साथियों कैसा word है negative word है तो इसके साथ भी आप not का use नहीं कर सकते है ठीक है कुछ बाते लिख लो hardly हुआ, rarely हुआ, barely हुआ scarcely हुआ, seldom हुआ forbidden हुआ these words are negative don't use any negative word with these words please ठीक है question number 12 है her failure is much too painful to me अब मैंने एक concept based बताया था too much और much too का too much जो होता है साथियों वो noun होता है मैंने एक ट्रीक भी बताया था याद करने का too much m के बाद साथियो n आता है तो noun हो गया और much too much too साथियों क्या होता है adjective होता है यह सारे बात मैंने बता दिये था बहुत पहले भी लेकिन अभी भी मैं बता रहा हूँ तो यह इस पार्ट साथियो no error है ठीक है इस question में बहुत important concept है much too or too much का भी please meet me dash यह ही बहुत important है tomorrow here होगा या here tomorrow आपको क्या लग रहा है please meet me here tomorrow होगा ना मिलकुल आपके हिसाब से तो यह ही होगा और इसके concept ही भी बता देता हूँ MPT manner place time MPT मतलब manner place time यह आपको full form याद रखना है manner place time M से manner place time यह एक sequence में आपको arrange करना है ठीक है manner place time तो देखो tomorrow place हुआ और here क्या हुआ sorry tomorrow होगया MPT time T से time होगा और here मतलब place MPT manner place time तो पहले तो place आना है तो place here हो गया और time tomorrow हो गया तो option भी correct हो गया question number 12 है साती हो 14 है sorry the rich treated them badly here yesterday yesterday here badly MPT याद रखो MPT manner place time manner badly एक manner है बिलकुल है place here है और time बिलकुल है ऐसे ही देखके मारना है आपको the rich treated them badly here yesterday साती हो कितना important concept है आथ सोचो यकीन करो यह आप बहुत कम teacher पर आते हो यह बहुत कम teacher साती हो और मैं उन में से एक ना में देना चाहता हूँ दिखचा मैम का जिन्होंने मुझे ऐसा concept बतायों मैं तो उन्होंने इतना ऐचा concept बताया मैं उनको salute करता हो मैंने जितने concept सात्यों आपको मैं trick के साथ बताता हूं उनी का बताता हूं सात्यों उनी से पढ़ा हूं तब बताता हूं ठीक है तो question 14 भी बता दिया मैंनल प्लेश टाइम question number 15 है he dash here comes often या often comes यह एक ऐसा है he dash here आपको पता है frequency degree frequency degree plus main verb आता है frequency degree plus main verb का यूज किया जाता है frequency वह टिगड़ी हुआ यह सकते तो frequency degree plus main verb आता है frequency डिगड़ी कुछ आप लोग याद कर लिजेगा तो comes often often comes तो आपको पता है का बहर्ब है main verb है और often हो गया frequency तो option भी करेक्ट हो गया option भी सात्यों करेक्ट हो गया often comes यह सब याद रगए question 16 सात्यों ही रिष्ट दा इस्टेशन अल्मोस्ट इन टाइम ठीक है तो इसके concept भी अपकी बताया है frequency डिगड़ी प्लस मेंवर्ब यह नहीं है सात्यों तो यह है आपको frequency और यह है तो क्या करना है पहले frequency डिगड़ी तो ही एल्मोस्ट और इसके साथ ही मेंवर्ब ही एल्मोस्ट रिष्ट दा इस्टेशन इन टाइम ठीक है तो इसका एंसर यहां यह आ जाएगा और इसके बगल में यह आ जाएगा ओके और सभी को पता है faith कैसा है नाउन है तो यहां पर too much होगा मैंने concept भी पता है too much M से नाउन तो too much होगा है सात्यों अगर वीडियो अच्छा लगे तभी like, share, comment में जैहिन लिख सकते हैं जैहिन जै भारत, बंदे मात्रों और संदिता ए टाग appear झात्ड़ चृम्ट थिले में जाने संदिता